अग्बार जगत से आज मैं आया हूँ इंदोस शहर में खजान अगड़िश मंदिर हम जनता से जानेंगे लोग सबाचुनाओ के परपस में आपकी बार किसकी सरकार को लेकर मेरा डाम चंद्र मोहन सेनी इस बार आप किसकी सरकार लना चाहेंगे मोधी सरकार सर इसा क्यों मोधी सरकार ने सर बहुत अच्छे काम किये हैं बहुत पढ़ाई के मामले में नौकरी के मामले में बैसे भी मोधी सरकार बहुत पहले इतने सत्ता सालों में कांग्रेस में क्या किया खुश नहीं किया मोधी सरकार ने अपने भारत का नाम बहुत रो क्यों मोधी जी ने तरह अच्छा किया है एजूकेशन के मामले में मतलब जिस शीज भी चाहो अपने देश को रफ्तार मिली है आगे जाने की जाने की रहुल गांदी रहुल गांदी निया ना चैट फ्रेंक प्रेंकर गांदी वो भी ने आना चाहिए वह तो देश्वाधी ह तो चाहते हैं कि आप मोदी सरकार से अगर इस बार भी मोदी सरकार आती है तो आप पाच साल के लिए अंदर अब मोदी सरकार से क्या चाहते हैं कि वो क्या आगे बढ़ा है देश को जो उन्हें योजना इंप्लिमेंट की है इस बार उन्हीं योजना आगे बढ़ा है वो देश के कल्यान में जो काम अभी तक उन्हें किया है वो फिर से करते रहें सर इस बार आप किसके सरकार लना चाहिए इस बार हम कांग्रेस की सरकार बना च जाएंगे चांग्रेस में राएल गांधि को प्रेंगउ को रहुल गंदी स्भीडिकों ब्राईंग मोर्ष आप उनसे क्या उमीद चाहते है कांग्रेस ने बहुत कुछ करा है और अगे भी करेढ़ी कांग्रेस के उनसे हमारी बहुत अपक्ष्छा हमार्य झाय मोधी जी को क् पंद्रह लाग रुपे देंगे गरीबों की सायता करेंगे कुछ भी निदिया मोदी जी ने चाहिए जो देश के हित के लिए बात कर रहा है वो सरकार रहने चाहिए कांगरेश ने तो पिछले 70 सालों से लूटा है देश को देश का क्या हाल हुआ यह पूरे देश को पता है लेकिन अगर देश को जरूरत है तो मोदी को जरूरत है अचा सर मैं आपसे एक प्रश्ण पूछना चाहूँगा सर आपका बिजनेस की आप जॉप करते मेरा बिजनेस है तो सर में यह पूछना जाऊँगा कि मोदी सरकार ने जो 18 परसें जी लगा उसमें आपको नुक्सा तो आप उनसे क्या उमीड चाहते कि देश का क्या करना है इने देश के लिए जो प्याप बताएं कि आपको जो भी हो वो बता सकते हैं कि आप मोदी सरकार से क्या उमीड चाहते हैं मोदी सरकार ने जो यह जिनाएं भारत के लिए करी हैं वो देश हित्म हैं और मोदी सरकार आती है तो भारत सुरक्षित रहेगा और क्यों यह अड़बंदन करके सरकार तो बनने कर नहीं है लेकिन सिर् लेड़भन मिलेकर के कुछ करी नहीं सकते हैं और ही पप्पू के बाद भाप्पू है क्भानी किसी में दम नहीं है किसी में दम नहीं है तो तो क्या सुविदा उनने MP के लिए दी थी तब अपनी ये बात कर रहे हैं तक्रियन 15 साल 17 साल पुरा नहीं जी राजस्व का बड़ा आभाव होता था तब 15 साल पहले भी अब बहुत सारे आई आटियार बढ़ गए है जन्रली जो भी नई यूथ आ रही है उस सब आई टियार पे करती है राजस्व का एक बड़ा बंडार अब मिल रहा है तब तो नह आपके अधरकते पर अब वहन्य वाली सरकार कमलनाच जी की बनी है पंगे बहुत भी धर काम कर रही है यह अवाओं के लिए भी किसानों के लिए भी भी लुपाणियों के लिए 不 gagner आप किस के सरकार लाना चाहिए। कि आप किसके सरकार लाना चाहिए जो भी जनता के तुमें काम करेंगा उसकी सरकार आना चाहिए फिर भी आप मताये मौसली वीजएबी की आना जाई है मोधी सरकार लाँ गंदी और प्रियंका गंदी क्यों निम्या रहूल प्रियंका अपनी के हैं मोदी अपनी जगे एज डिफ्रेंस से एक्सपिरियेंस है उनको अनुभव माहिने रखता है इसलिए आप किस की सरकाल आना चाहते है कि मोदी जी जो वादे के थे अच्छे दिन के अच्छे दिन तो लगता हिंदुस्तान में अभी तक आये नहीं है और करप्शन जो य पंटर पंति की वज़े से यह तक वादी इतने हमले कर रहे हैं सर आपकी बार किस की सरकार मोदी सरकार राउल गांधी प्रेंका गांधी पपो देश के सरकार चलाएंगे